बहुत ही अच्छी और खुशखबरी है उन सभी ssc कैंडिडेट्स के लिए जो कि सरकारी नौकरी का इंतज़ार कर रहे थे और कहीं ना कहीं वो ssc के एमटीएस का भी इंतज़ार कर रहे थे। तो देखिए SSC MTS 2020 का जो है नोटिफिकेशन आ गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि SSC MTS 2020 का यहाँ पे जो डेट ऑफ फॉर्म अप्लाई करने का डेट है, ओके, ये 5 तारीख से शुरू हो रहा है और ये 21 तारीख तक भर सकते हैं आप, 5 फरवरी से लेके 21 मार्च तक, ओके। और लास्ट डेट जो है वो 21 है। उसके बाद पेमेंट ये सब आप पहले ही कर दीजिएगा। लेकिन यहाँ पे जो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, टीयर 1 कब होगा, तो टीयर 1 जो है वो आपका जुलाई में होगा, 1 जुलाई से लेके 20 जुलाई तक, मीन्स 20 शिफ्ट, बीस, ट्वेंटी डेज़ में ये जो है एग्जामिनेशन कंडक्ट कराई जाएगी। और टीयर 2 की जो एक्सपेक्टेड डेट है वो नवंबर में होगी। तो ये जो टोटली जो डेट्स हैं ये टेंटेटिव होती हैं, ओके। अगर आपको नहीं पता टेंटेटिव का मतलब क्या होता है, तो टेंटेटिव का मतलब ये होता है कि आगे में ये जो, जो डेट्स हैं वो आगे चल के बढ़ घट सकती हैं, ओके। मीन्स पहले तो नहीं होंगी लेकिन बाद में ज़रूर हो सकती हैं। वैसे अगर मैं अभी बात करूँ तो 2019 की जो है वो अभी भर्ती चल रही है और इसमें डीवी जो हुआ है उसमें मैं आप सभी को लगातार मदद करते आ रहा हूं। और जब आप सभी की ज्वाइनिंग होगी, जो कैंडिडेट्स 2019 में अपीयर हुए हैं उन सभी की मैं लगातार मदद करते आ रहा हूं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहां पे आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलेंगी और क्या सटीक चाहिए नहीं चाहिए वो सब भी आपको मिलेगा। तो ये जो है टेंटेटिव डेट्स ये सभी आपको पता चल गई हैं। और जो आप ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाके जो है ये सब देख सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट में मैं आपको दिखा देता हूँ, ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आपको जो है वो नोटिफिकेशन कहाँ से मिल जाएगा। तो देखिए ये जो अभी मैं आपको ले चलता हूँ ऑफिशियल वेबसाइट पे, ओके। ssc की देखिए ये ऑफिशियल वेबसाइट खुल चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं S S C dot N I C dot in, यही ऑफिशियल वेबसाइट है इसकी। और जैसे यहाँ पे मैं अभी नोटिसेज में जाता हूँ, ओके, यहाँ पे आप स्क्रॉल करके आएंगे ऑफिशियल वेबसाइट पे इसके, तो यहाँ पे देखिए 5 फरवरी के डेट में जो है यहाँ पे आपको मिल जाएगी notice for M T S 2020, okay. और इसमें यहाँ पे वैकेंसीज़ के बारे में जो है आप कैंडिडेट्स कॉर्नर में जाके भी और भी चीज़ें देख सकते हैं। जैसे यहाँ कैंडिडेट्स कॉर्नर में मैं गया तो यहाँ पे भी जो है वो आप बहुत सारी चीज़ें देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे जितने भी आप एग्ज़ाम देते हैं उन सभी के बारे में वैसे देखता हूँ मैं कि इसके टेंटेटिव वैकेंसी इसके बारे में रिलीज़ की गई है या फिर नहीं। तो टेंटेटिव वैकेंसी पे मैंने क्लिक किया और साइट थोड़ा अभी धीरे चल रही है, कुछ कैंडिडेट्स जो हो सकते हैं कि अप्लाई भी कर रहे होंगे, क्योंकि 5 तारीख से आज से जो है वो एग्ज़ामिनेशन शुरू हो गई है, फॉर्म भरानी शुरू हो गई है, ओके। तो टेंटेटिव वैकेंसी जो है वो अभी तो सीजीएल की अपडेट की गई है। यहाँ पे MTS की अपडेट नहीं की गई है। तो जैसे ही अपडेट आए, आती है वो सभी मैं आपको बताऊंगा। ओके, ये CGL पे ही था। ओके, मैं यहाँ पे अदर्स पे करता हूँ क्योंकि अदर्स में ही आपको आएगी। तो यहाँ पे अभी आपको MTS की 2019 वाली ही अपडेट है, यहाँ पे 2020 की अपडेट नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं आप 2019 लिखा हुआ है। जब यहाँ पे 2020 का आएगा वैकेंसी तो वैकेंसी लिस्ट भी मैं आप सभी को बता दूंगा। ओके, और सभी एग्जामिनेशंस का भी आप देख सकते हैं, जैसे CHSL का वैकेंसी जो है वो 2019 के लिए कितनी थी और CGL के लिए, सी JE के लिए, CAPF के लिए, तो सभी के लिए आप यहाँ से देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट से। और फिर भी पर्टिकुलरली अगर आपको किसी के बारे में वैकेंसी डिटेल्स जाननी हो तो you can ask in the comment box. और रिजर्वेशन ये सभी जो है आप एज सुन एज पॉसिबल जो है इस दोनों डेट्स के बीच में फॉर्म भर दें और लास्ट डे के भरोसे नहीं बैठे, क्योंकि उस दिन सर्वर थोड़ा बिजी होता है। So please subscribe to the channel and have an awesome day. Thanks for watching the video.